This is called data analytics. चलो भाई, मेरा पूरा दस दिन हो गए, मैंने दस दिन बहुत अच्छे से मैंने एकदम रट रट के चीज़ों को कंसेप्चुअली समझ समझ के, जैसा अंकुश सर बोलते हैं वैसे मैंने पूरा अच्छे से ऑडिट किया है, कीवर्ड्स को एकदम ध्यान से पढ़ा है, ध्यान से रटा है। I am damn sure कि मुझे अब सब सब कुछ अच्छे से याद हो गया है। चलो एक बार फिर भी Recall करने के लिए, टेस्ट करने के लिए मैं एक बार जो मैंने दस दिन पहले जहाँ से शुरू किया था वहाँ से एक बार ट्राई करता हूँ Recall करने का। सो, पहले मैंने पढ़ा था प्लानिंग के बारे में, ऑडिट प्लानिंग, ठीक है। तो what is audit planning था पहला क्वेश्चन। तो audit planning, planning, audit planning, planning तो सर ने बताया था ना प्लानिंग। अरे नहीं नहीं सॉरी, हाँ अरे CA Final level पे प्लानिंग कोई क्वेश्चन आता है क्या? प्लानिंग नहीं, प्लानिंग नहीं आएगा, सर ने बताया था लेकिन याद नहीं आ रहा, प्लानिंग नहीं आने वाला है CA Final level पे प्लानिंग नहीं पूछेंगे वो लोग। एडवांटेजेस, हाँ एडवांटेजेस शायद पूछेंगे प्लानिंग के, तो एडवांटेजेस भी सर ने बताए थे प्लानिंग के। आ, हाँ नेक्स्ट टॉपिक था एडवांटेजेस ऑफ प्लानिंग। हाँ अरे हाँ, मतलब वो प्लानिंग से हम बहुत इजी हो जाता है ऑडिट करना। आप प्लानिंग करोगे तो आपका ऑडिट जो है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हो जाता है ऑडिट। हाँ इफेक्टिव था, था इफेक्टिव था ना, हाँ इफेक्टिव था, इफेक्टिव हो जाता है। इफेक्टिव के साथ एक और था वो एफिशिएंट, हाँ एफिशिएंट हो जाता है। एडवांटेजेस प्लानिंग कितने एडवांट, पाँच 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 नंबर, कितने एडवांटेजेस है नंबर देख लेता हूँ मैं। एक दो तीन चार पाँच छः, अच्छा छः एडवांटेजेस है, ओके छः एडवांटेजेस है। सर ने कुछ लिंक करके बोला था, बोला था, बोला था क्या? बोला होगा यार, सर तो लिंक करके ही पढ़वाते हैं। सर ने टॉपिक पढ़ाया था, पढ़ाया था क्या? पढ़ाया था ना, एक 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 वर्ड देख के शायद, हाँ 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 हाँ, सर ने तो ये टॉपिक पढ़ाया ही नहीं था। नहीं नहीं पढ़ाया था, पढ़ाया था, पढ़ाया था, पढ़ाया था, पढ़ाया था, हाँ हाँ याद आया, याद आया, हाँ हाँ सॉरी सॉरी, नहीं नहीं हाँ नहीं नहीं पढ़ाया था, पढ़ाया था, पढ़ाया था, ठीक है। मेरे ख्याल से यार अपन रोबोट थोड़ी है यार, दस दिन पहले का किसको याद रहता है? पाँच दिन पहले, पाँच दिन पहले मैंने बैंक ऑडिट पढ़ा था। मैं बैंक ऑडिट, बैंक ऑडिट मुझे याद होगा, देखना बैंक ऑडिट, बैंक ऑडिट है, मतलब वो थोड़ा अच्छा भारी चैप्टर है, लेकिन हाँ मैंने कुछ कुछ पॉइंट्स उसमें से याद किए थे। आ, जैसे मुझे याद आ रहा है वो वो क्रेडिट कार्ड वाला, हाँ वो भाई इतना अच्छे से मैंने याद किया था, सर ने इतना लिंक करके करवाया वो क्रेडिट कार्ड वाला मैं भूला ही नहीं हूँ, मेरे को पता है। देख क्रेडिट कार्ड में क्या होता है ना, क्रेडिट कार्ड मतलब जो बैंक इशू करता है उसको हम क्रेडिट कार्ड बोलते हैं, और हम हैं ऑडिटर, तो हमें क्रेडिट कार्ड इशू चेक करना है। तो अब हम क्या करेंगे?
क्रेडिट कार्ड इशू चेक करना है मतलब एज एन ऑडिटर यार मतलब देख क्रेडिट कार्ड मैं एज एन बैंक में अगर किसी को क्रेडिट कार्ड दे रहा हूँ तो आ, मैं उससे क्या पूछूँगा? सर ने कुछ तो बोला था स्टार्टिंग में ही था कुछ तो। आ, आ, ये अरे वो उसका वो पोटेंशियल क्या तेरा पोटेंशियल क्या है क्रेडिट कार्ड क्यों दूँ मैं तुझे क्रेडिट कार्ड कुछ क्रेडिट क्रेडिट नाम से ही था ना वो। अरे क्या था? क्रेडिट कुछ उसकी वर्थ वर्थ कर रहे थे क्रेडिट वर्थ क्रेडिट थोड़ा सा देख लेता हूँ। क्रेडिट वर्थ इतने कितना मुझे याद आ गया क्रेडिट वर्थ था। उसके साथ थोड़ा सा कुछ तो एक्स्ट्रा जुड़ा था। आ, क्रेडिट वर्दीनेस देख नेस नहीं याद आया क्रेडिट वर्थ याद आ गया ठीक है। तो एक पॉइंट हो गया अपना ठीक है credit credit worthiness okay credit worthiness हाँ अब मैंने क्रेडिट वर्दीनेस चेक कर ली अब मैंने उसको क्रेडिट कार्ड दे दिया अब अब क्या करूँगा मैं? अब क्या चेक करना है? नहीं यार मेरे को लगता है ना पाँच दिन तो बहुत ही ज्यादा हो गया पाँच दिन भी ज्यादा ही हो गया यार इतना थोड़ी याद रहेगा किसी को यार मैंने पाँच दिन पहले पढ़ा था कोई चीज। कल अरे कल वाला पकड़ना कल पढ़ा तो था वो वो कल क्या पढ़ा था? रिवी कल पढ़ा था ना? हाँ अपना ये क्या पढ़ा था? एसडीजी हाँ SDG nine principle nine principle याद है वो सर ने एक स्टोरी बनाई थी कुछ तो कहानी वानी बताई थी पता नहीं आ, नहीं अच्छी बताई थी कुछ तो बताई थी सर ने कुछ तो ऐसे कहानी बनाई थी कुछ वो नौ प्रिंसिपल नाइन नाइन उसके कीवर्ड्स नाइन के जो वो प्रिंसिपल के नाम थे उसका ले ले के उन्होंने सर एक कहानी पूरी बनाई थी ना जो अपन ने इतना रट्टा मार रहे थे उसका। हाँ वही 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 वाली हाँ राइट हाँ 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 ये वाली याद है ये वाली कल ही तो पढ़ी थी अपन ने। हाँ कहाँ से शुरू हो रहा था वो? पहला प्रिंसिपल था ना अपना कुछ ट्रांसपेरेंसी का कुछ तो था पहला प्रिंसिपल ही तो था ये। हाँ अरे सर ने इतनी अच्छी वो राघव का नाम भी लिया था सर ने अपने फ्रेंड का हाँ मुझे याद है thank you Raghav करके सर ने लिखवाया भी था मैंने लिखा भी था thank you Raghav. ये तो मुझे याद है यार अभी तो क्या कल ही तो कल ही तो मैंने वीडियो देखा उनका। हाँ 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 राइट राइट रुक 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 नहीं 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 रुक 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 रुक। आ, हम्म, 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 नहीं नहीं ये नहीं था ये नहीं था। आ, रुक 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 रुक। ट्रांसपेरेंसी था पहला पहला ट्रांसपेरेंसी था इतना मुझे याद है। हाँ उसमें तीन कुछ पहले प्रिंसिपल में शायद तीन वर्ड थे ना। ऐसे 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 कॉमा कॉमा एंड करके ट्रांसपेरेंसी था शायद या फिर ट्रांसपेरेंसी बीच में था कहीं तो था मतलब फ़र्स्ट फ़र्स्ट वर्ड तो ट्रांसपेरेंसी नहीं था। रुक जा देख अपन क्या है अभी इसको थोड़ा सा देख लेते हैं मतलब पहला पॉइंट देख लेते हैं पहला पॉइंट देख लेते हैं फिर मतलब आगे का फिर अपन खुद ही बना लेंगे। तो पहला पॉइंट मैं देख रहा हूँ सिर्फ। अच्छा transparency accountability okay okay ethics ये सब ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। हाँ तो हमको एथिक्स रखने के लिए एम्प्लॉयज़ का कुछ तो एम्प्लॉयज़ के साथ मिलकर आ, बनानी पड़ेगी कुछ तो बनानी पड़ेगी ना सर ने बताया था यार।
अरे नहीं यार, ये तो कल ही किया था मैंने। अरे वो शिट भाई, मुझे नाइन प्रिंसिपल ही याद नहीं है, उसके अंदर के एलिमेंट्स कैसे याद होंगे? रुक जा, ये तो आने वाला, ये तो पाँच मार्क का क्वेश्चन है यार। एसडीजी तो आता ही आता है पाँच मार्क में, ये तो करना ही पड़ेगा यार। ये कल ही तो किया था मैंने भाई, मैंने इसको दस बार बोला था, कम से कम दस बार बोला था मैंने इसको, ये याद क्यों नहीं आ रहा मुझे? कल दस बार भाई, दस बार बोला मैंने। नहीं यार, हाँ था था, याद कर याद कर याद कर, कुछ तो था। ट्रांसपेरेंसी, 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 अभी तो पढ़ा। एथिक्स, अकाउंटेबिलिटी, क्या हम एथिक्स प्रिंसिपल को एथिक्स रख के एम्प्लॉयज के साथ गुड्स सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे। भाई ये तो पूरा जंबल हो गया यार। मुझे सम... भाई मुझे वर्ड्स याद है, लेकिन वो क्या सीक्वेंस पे तो वही याद नहीं है। नहीं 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 नहीं, हाँ ठीक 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 है, कोई बात नहीं। कल क्या है वो मैं सो गया था ना बीच में, तो फिर वो माइंड से मैं मेरे मेरी मेमोरी चली गई, मैंने उसको रिवाइज नहीं किया ना, रिवाइज नहीं किया तो मतलब ठीक है ना, मतलब समझ सकते हैं यार, अपन एवरेज है, अपन बिलो एवरेज स्टूडेंट है, अपन इतना नहीं कर सकते याद, ठीक है। मेरे को हाँ ठीक है, मेरे को ठीक है, वो थोड़ा बहुत एक बार वापस से रिवाइज करूँगा तो आ जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है अंकुश, अभी भी है अपने कर रहे सही सही सब सही चल रहा है अपन, हाँ अभी तो ठीक है। क्या है ना भाई, इतना थोड़ी याद रहता है यार, एक ह्यूमन बीइंग है कितना स्टोर करेगा। अपन आज का देख लेते हैं, आज आज अभी आज आज शुरू किया ना अपन ने Audit, कहाँ से शुरू किया अपन ने? डिजिटल, हाँ डिजिटल Audit ही तो कर रहे थे अभी, इससे पहले यार क्या है तो इतना याद नहीं आ रहा। डिजिटल Audit, रुक, हाँ तो डिजिटल Audit कर रहे थे अपन, उसमें मैंने क्या किया, आ, ये देखा अपना, आ, देखा अपन ने क्या अभी तो, हाँ डिजिटल Audit ना वो बहुत बड़ा चैप्टर है यार, उसमें अपन ने बहुत सिलेक्टिव कर करके जो भी अपने को याद आया वो अपन ने कर लिया कुछ, तो उसमें फिशिंग करके कुछ था ना, हाँ फिशिंग, चल फिशिंग फिशिंग, हाँ अभी दस मिनट पहले तूने फिशिंग पढ़ा था, तो फिशिंग फिशिंग हाँ तो मतलब उसमें सर ने बताया था ना कुछ, तो आप है ना ऐसे एज अ किसी को प्रिटेंड कर रहे हो फिर आप जा रहे हो, तो उसको आपने क्या बोला था, परसोने, नहीं नहीं नहीं, अपीयर टू बी फिशिंग के चल चार टाइप्स अपन याद कर लेते हैं। कुछ तो सर ने बोला था कि आपने फिशिंग भेजा, मतलब आपने फिश के नाम से आपको याद आना चाहिए कि जैसे आप एक होती है अपनी आ, आ, बड़ी मछली, बड़ी मछली, बड़ी मछली वेल, मतलब तो सर ने वेल का वेलिंग, हाँ एक वेलिंग था अपना, ठीक है, इतना अपने को याद आ गया, ठीक है, एक वेलिंग था। दूसरा, दूसरा छोटी मछली, छोटी मछली मतलब क्या होता है? छोटी मछली, छोटी मछली, छोटी, स्मॉल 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 फिशिंग, smishing, हाँ सॉरी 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 स्मिशिंग, हाँ सर ने ऐसे ही बताया था, smishing, right right right, smishing smishing, छोटी मछली बड़ी मछली क्या कर रहे हैं? छोटी मछली बड़ी मछली क्या कर रहे हैं?
एक तो कुछ फिशिंग ही था और आगे कुछ एक वर्ड था, अभी तो पढ़ा था यार ये अभी अभी, हाँ रुक, याद कर याद कर याद कर। फिशिंग था और आगे एक वर्ड था, क्या था? स्पेयर, हाँ राइट राइट, याद आ गया, हाँ स्पेयर, फिशिंग, अपना ये आ, क्या था अभी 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 दो बोले ना, वो कौन से बोले? एक तो बड़ी वेलिंग, फिर अपना छोटी smishing, right smishing, right okay. अब लास्ट था, last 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 last, अपन कुछ कर रहे थे, आ, आ, कुछ मांग रहे थे, क्या मांग रहे थे? विश, हाँ विश, विशिंग, यस यस। चार चार फिशिंग वाले याद है मुझे, भले मैंने दस मिनट पहले किया था लेकिन मेरे को याद है। उसके अंदर अंदर का इतना इंपॉर्टेंट थोड़ी होता है यार, सर ने बताया था लेकिन अंदर का इतना इंपॉर्टेंट थोड़ी होता है, वो दो दो लाइन में दे दिया था, उसको इतना इंपॉर्टेंट थोड़ी देना है। आई आई से डायरेक्ट पूछेगा ना क्वेश्चन, तो अंदर का इंपॉर्टेंट नहीं होता, छोड़। हाँ ठीक है, हाँ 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 हाँ, कुछ तो याद है अपने को। अब चल ठीक है, अब ठीक है, ये एक चीज है जो मुझे अच्छे से याद है, जो मुझे अच्छे से आती है, जो मैं अभी लास्ट, बस ये लास्ट टॉपिक जो मैंने खत्म किया था वो मुझे अच्छे से आता है, डेटा एनालिटिक्स, जो मैंने लास्ट में बोला कि भाई this is called data analytics, वो मुझे अच्छे से आता है, वो मुझे आप पूछ लीजिए। हाँ पूछो तो सही, अरे मैं वेट कर रहा हूँ, आप पूछोगे। अच्छा आप सोचे थे कि मैं जवाब दूंगा, सॉरी हाँ वेट कर रहा था। अच्छा अच्छा, डेटा डेटा एनालिटिक्स बताऊँ मैं आपको। Okay, data analytics is is an analysis, data analytics is an analysis, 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 sys, analysis, analysis, sys. Okay, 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 हाँ हाँ, data analytics is an analysis of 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 data. Data analytics is an analysis of data. To, क्यों चाहिए हमें एनालिसिस, क्या करना है हमें एनालिसिस का? टू, अभी तो पढ़ा था, अभी दो मिनट पहले तूने पढ़ाई है, ठीक है, मैं मार दूंगा तुझे, दो मिनट पहले तूने पढ़ाई है। क्या था, क्या था, क्या था, क्या था? चल ठीक है, थोड़ा सा देख रहा हूँ, थोड़ा सा देख रहा हूँ, एक वर्ड, एक वर्ड, एक से ज्यादा नहीं दिखाऊंगा तुझे, एक वर्ड। मीनिंगफुल, ओके हाँ, टू गेन मीनिंगफुल, नहीं नहीं, मीनिंगफुल एनालिसिस था या मीनिंगफुल टू गेन मीनिंगफुल था? नहीं याद आ रहा, नहीं याद आ रहा, नहीं याद आ रहा यार, मैं सब कुछ भूल गया, मैं सब कुछ भूल गया, नहीं याद आ रहा।
दस दिन के लिए मैंने Audit पढ़ा, मुझे कुछ भी याद नहीं आ रहा। आज अठारह तारीख है और मेरे एग्ज़ाम है बीस दिन में। क्या बीस दिन भाई, बारह दिन, बारह दिन में मेरे एग्ज़ाम्स है, जिसमें मैंने सात दिन तो एफ आर के लिए रखे, तो मेरे पास पाँच दिन है। उसमें मेरे पास इतने सारे सब्जेक्ट्स हैं और मैंने Audit को पूरे दस दिन दिए और फिर भी मुझे Audit याद नहीं आ रहा। दो दिन का पहले पढ़ा हुआ याद नहीं आ रहा। क्यों? मैं फिर से फेल हो जाऊंगा, फिर से मेरे दोस्त आगे निकल जाएंगे। क्यों याद नहीं आ रहा यार? मैंने इतना अच्छे से तो पढ़ा था, इतना अच्छे से पढ़ा था मैंने, इतनी बार उसको रिवाइज किया था, इतनी बार रटा था मैंने उसको, दस पंद्रह बार मैंने हर चीज़ बोली, फिर भी मुझे याद नहीं आ रही। मुझे कुछ क्यों याद नहीं रहता है यार? बाकी सबको कैसे रह जाता है? वाई? I know आप सबकी सिचुएशन ऐसी है, and to be very frank, मतलब मैंने प्लान नहीं किया था कि मैं अभी I will literally cry while making this video, लेकिन मुझे आंसू आ रहे हैं रिमेम्बरिंग my days जब मैं जब मैं भी प्रिपेयर करता था और uh, मुझे भी ऐसे बीच बीच में ऐसे पैनिक अटैक्स आते थे, एनजाइटी आती थी, डिप्रेशन आता था। डिप्रेशन मतलब जो भी ऐसे बुरे ख्यालात है कि आ, कैसे होगा, याद नहीं आ रहा है, क्योंकि आ, मतलब ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ अकेले हैं इसमें, ये मेरे साथ भी ऐसा हुआ है and I am sure 99.9% लोगों के साथ ऐसा होता है कि उन्होंने बहुत जो पढ़ा था वो याद नहीं आ रहा किसी भी चक्कर की वजह से, एनजाइटी की वजह से, डिप्रेशन की वजह से, जो उनको इतना प्रेशर मिल रहा है उसकी वजह से। और मेरे पास तो एक्स्ट्रा और प्रेशर था कि यार मुझे रैंक लानी थी क्योंकि मैंने पब्लिकली अनाउंस कर दिया था मुझे रैंक लानी है, जबकि मेरे पास 3.5 मंथ्स थे सिर्फ पढ़ाई करने के लिए। तो it's you are not alone, I just want to say this, आप अकेले नहीं हैं इसमें, सबकी सबकी यही हालत है। But the way I overcome this, the way I overcome, I had overcome this, uh, was like मैंने And this can be your game changer. मतलब मैं इतना जो मैंने आपको ये सारी डिटेल्स बताई, जैसा मैं करता था अपने एग्जाम के टाइम, ये सेम, ये मैं आपकी सिचुएशन नहीं बता रहा, शायद आप रिलेट कर पाए इससे, लेकिन ये मेरी सिचुएशन थी, मेरे साथ भी ऐसा ही डिट्टो होता था। आपको अगर यकीन ना हो, मैंने एक वीडियो डाली हुई है जस्ट एक साल पहले, 19 नवंबर, 19 अक्टूबर को मैंने वीडियो डाली थी, मेरी जस्ट एग्जाम से 11 दिन पहले एक वीडियो डाली थी, how I motivate my self, जिसके कुछ क्लिपिंग्स मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ।
यार मैं तुझे बस इतना ही बोलना चाहूँगा कि कर ले यार, कर ले। I don't want to regret यार। मुझे ये नहीं सोचना बाद में कि यार थोड़ा सा और पढ़ लिया होता, थोड़ा सा और कर लिया होता। मैं जानता हूँ तू कर सकता है ब्रो।
इसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि यार मैं भी एंजाइटी का शिकार हुआ था, मेरे को बहुत ज़्यादा एंजाइटी हो रही थी कि अंकुश कैसे होगा, कैसे होगा, कैसे होगा, कुछ याद नहीं आ रहा, मॉक टेस्ट में अच्छे मार्क्स नहीं आ रहे, अपने सपने बड़े बड़े देख लिए कि भाई रैंक ले आएंगे, रैंक ले आएंगे, वहाँ कुछ, कुछ, कुछ भी, कुछ भी नहीं चल रहा उस, उस हिसाब से। बट एक चीज़, बट मेरे को ये अनेबल टू Recall वाला प्रॉब्लम नहीं हो रहा था। क्यों नहीं हो रहा था? क्योंकि मैं आपको बताऊं, एक जो सबसे बड़ी चीज है, जो सबसे बड़ी गलती आप लोग कर रहे हैं, वो सबसे बड़ी गलती यही है कि आप Recall करने की कोशिश कर रहे हैं। आप Recall करने की कोशिश कर रहे हैं, ये आपकी गलती है। सर ये आप क्या बोल रहे हो, हमें पता कैसे चलेगा कि हम याद कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे, हमें वो चीज़ याद है या नहीं है। मैं आपको ये बोल रहा हूं कि आप उस चीज़ को बार-बार पढ़ो। आप जितना मल्टीपल टाइम्स रिवीजन करोगे ना, उतना वो चीज़ आपके सबकॉन्शियस माइंड में स्टोर होती जाएगी। आप जितना उसको Recall करने की कोशिश करोगे ना, वो Recall नहीं होगी, क्योंकि you are not a robot, even I am not a robot, मुझसे भी Recall नहीं होती थी। And this is the fact, there are 99.9% students जिससे चीजें, जिनको चीजें Recall नहीं होती हैं। एंड इसका सबसे बेस्ट पार्ट इस चीज से बचने का है कि उसको इग्नोर करो, उसको अवॉइड करो, Recall करो ही मत। तो सर आप बोलोगे अपने टेस्ट कैसे करें, हम पढ़ रहे पढ़ रहे पढ़ रहे, हम अपना को टेस्ट कैसे करें कि हमने सही किया गलत किया, कैसे पता चलेगा, हमको याद आ भी रहा है कि नहीं आ रहा, हमको एग्जाम में याद आएगा कि नहीं आएगा, कैसे पता चलेगा। That's the thing. इसीलिए मैं कब से, मतलब जब से मैंने अपना ये यूट्यूब चैनल शुरू किया ना, गाइडिंग इंटरमीडिएट, जब मैं इंटरमीडिएट में मेरी रैंक आई थी ए आर फाइव से, तब से लेके आज तक मैं सबको, जो भी मेरे इर्द गिर्द मेरे जितने भी फ्रेंड्स हैं या फिर यूट्यूब पे भी, सब जगह मैं सिर्फ mock test, mock test, mock test, mock test, mock test बोलता आ रहा हूँ। कोई भी अगर बंदा पहली बार अगर आके मुझसे बोलता है कि सर मैं पिछली बार फेल हो गया था, मुझे मेरी गलती नहीं पता, तो मैं सबसे पहली चीज उससे पूछता हूं क्या आपने मॉक टेस्ट दिए थे, और उनसे मुझे जवाब यही मिलता है कि सर हमने नहीं दिए थे।
एंड मैं वही बोलता हूँ, मैं यही बोलता हूँ उनको कि यही आपकी सबसे बड़ी गलती है। पेपर में जो लिखा नहीं लिखा अलग बात है, मॉक टेस्ट नहीं दिया, यहाँ से आपकी गलतियाँ शुरू हो रही है। ऐसा भी नहीं है, अज्यूम मत कर लेना कि सर मेरा एक दोस्त है जिसने मॉक टेस्ट नहीं दिया था, वो तो रैंक वैंक लेके आ गया, आप कहाँ मॉक टेस्ट के पीछे पड़े हो। मैं ऐसा नहीं बोल रहा ना कि भाई मॉक टेस्ट नहीं दोगे तो आप फेल ही होगे। There are talented people right in the planet and we are not one of them in terms of academics. I am saying you in terms of academics we are not that talented कि यार हमने एक बार देखा फोटोजेनिक मेमोरी, एक बार देखा ये पूरा छप गया दिमाग में। ऐसा नहीं है हमारे साथ, मेरे साथ भी ऐसा नहीं है। मैंने जो चीज सही करी मेरे जीवन में सबसे पहली थी मॉक टेस्ट। पांच मॉक टेस्ट इंटरमीडिएट में, तीन मॉक टेस्ट फाइनल में। ये मैं बार बार आपको इसलिए बोल रहा हूं ताकि आपको मॉक टेस्ट की अहमियत पता चले। इंटरमीडिएट में पहली मॉक टेस्ट में Audit में मैं फेल हो गया था, पहली मॉक टेस्ट इंटरमीडिएट Audit में मैं फेल हो गया था। उसके बाद मुझे 95 मार्क्स आए मेन एग्जाम्स में। You see the growth. अगर मैंने मॉक टेस्ट नहीं दी होती कहाँ मैं कहाँ जाता भाई, मेन एग्जाम में मैं क्या करता अगर मुझे मेरी गलतियों के बारे में पता नहीं चलता तो। एंड पहली ये सबसे बड़ी बेनिफिट था मेरा। एंड दूसरा, मैंने कभी Recall करने की कोशिश ही नहीं करी। I tried, I never tried recalling things, never never never. मैं सिर्फ चीजों को पढ़ता था, बार बार पढ़ता था, बार बार लगातार पढ़ता था। ये तीन मॉक टेस्ट आप देख रहे हैं, तीन रिवीजन हो गया ये। डेढ़ दिन के पहले बीच में एक, एक और रिवीजन, जस्ट एग्जाम शुरू होने से एक और रिवीजन, और फिर डेढ़ दिन में एक और रिवीजन। ये रिवीजन हेल्प करता है। Recall करने से आपका सिर्फ टेंशन बिल्ड होता है माइंड में और कुछ नहीं होता। याद आ गया तो भी टेंशन होता है कि भाई इतना ही क्यों याद आया, इससे ज्यादा क्यों नहीं याद आ रहा, और याद नहीं आया फिर तो खत्म है, आपका कॉन्फिडेंस गया गया। This is a tool. अगर आपको अपना कॉन्फिडेंस गिराना है ना तो आप Recall करो, बिंदास Recall करो, जितना Recall करना है। दस पंद्रह साल पहले जो पढ़ा था वो भी Recall करो अगर आपको अपना कॉन्फिडेंस गिराना है। अगर आपको अपना कॉन्फिडेंस बढ़ाना है ना तो Recall करो ही मत, सिर्फ उसको रिवाइज करते रहो बार बार। ये आपको कोई नहीं बोलेगा, ये आपको शायद क्या किसी ने किसी ने किसी किसी ने इस तरह से सोचा भी नहीं होगा शायद, लेकिन that what I follow कि आप Recall मत कीजिए, कोशिश ही मत कीजिए Recall करने की। आप बस उसको बार बार पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए। टेस्ट करना है तो मॉक टेस्ट दीजिए ना, वहां से सिर्फ आपकी Recall मेमोरी टेस्ट नहीं होगी, आपका लिखने का भी पता चलेगा आपको कि तीन घंटे में आप कितना लिख सकते हैं। एक यहाँ पे होता है और एक पेपर पे होता है। पेपर वाले आपको मार्क्स दिखाएगा दिलाएगा, यहाँ वाले मार्क्स नहीं दिलाएगा आपको। आईसीएआई का पेपर है, मॉक टेस्ट है, फ्री है, दो दो मॉक टेस्ट है आईसीएआई के, लिखो, तीन घंटे बैठ के लिखो। अगर आपको मेरे एनालिसिस पे ट्रस्ट है, अगर आपको लगता है कि अब मैं अच्छे से एनालिसिस कर पाता हूँ चीज़ों का, तो आप मेरे मॉक टेस्ट लो। एक मॉक टेस्ट है फोर हंड्रेड का, नीचे वेबसाइट की लिंक है, लेकिन आप लिखो, मॉक टेस्ट लिखो। एंड तीसरी सबसे बड़ी गलती जो मैंने नहीं की थी वो था नया मटीरियल उठाना। अभी आज से आप अपने आप मतलब डिसाइड कर लो, अपने आप को प्रॉमिस कर लो कि अब आप कुछ भी नया नहीं पढ़ोगे। टाइम चला गया है, नया पढ़ने का टाइम चला गया है। In fact I would suggest कि अब आप मेरे मटेरियल भी बाय मत करो, किसी और का तो बाय मत करो, मतलब नया मटेरियल कहीं और से बाय मत करो, जो एग्जिस्टिंग मटेरियल है उसी से पढ़ो।
अनलेस आपको बहुत ज्यादा दिक्कत लगती है आपके एग्जिस्टिंग मटेरियल से तो आप बाय कर सकते हैं मेरा मटेरियल, लेकिन नहीं तो आपको अभी सिर्फ और सिर्फ अपने एग्जिस्टिंग मटेरियल पे ध्यान देना है, जितना आपने ऑलरेडी पढ़ लिया है उस पर ध्यान देना है। बट सर हमने तो शुरू ही नहीं किया Audit, अब इसके लिए हम क्या ही कर सकते हैं, अब तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। बट मैं बोल रहा हूँ कि 60-70% भी अगर आपने पूरे सब्जेक्ट में कवर कर लिया है अभी तक और सिर्फ 60-70% ही कवर किया है तो भी उसको बार बार रिवाइज करो, उस 60-70% में परफेक्शन लाने की कोशिश करो। आप 100% पे अभी जाओगे, आप उसको रिवाइज नहीं कर पाओगे, जो पहले पढ़ा है उसको भी रिवाइज नहीं कर पाओगे, जो नया पढ़ोगे उसको भी रिवाइज नहीं कर पाओगे, किसी को भी रिवाइज नहीं कर पाओगे, आप फेल हो जाओगे। ये सबसे बड़ी मिस्टेक, ये तीन, तीन मिस्टेक मैंने आपको सबसे बड़ी मिस्टेक बता दी जो अभी बच्चे करने वाले हैं, जिससे मैंने आपको आगाह कर दिया है। Precaution is always better than cure. और ये मैं सिर्फ अपने एक्सपीरियंस पे नहीं बोल रहा हूँ, ये जो तीन मिस्टेक्स बताई ये मैंने पता नहीं कितने सारे बच्चों से मैंने इंटरेक्ट किया है आरवीजी हॉस्टल में, इनफैक्ट यूट्यूब पे डीएम्स आते हैं, मैसेजेस आते हैं, कॉल्स आते हैं, सब सब सबसे इंटरेक्ट करके this is your biggest mistake that you are doing right now. I, I, I just request you कि प्लीज ये मिस्टेक मत कीजिए, मॉक टेस्ट दीजिए, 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 भले एक दीजिए, जितनी ज्यादा हो सकते उतनी दीजिए, लेकिन टाइम नहीं है तो कम से कम एक दीजिए। Recall करने की कोशिश मत कीजिए, सिर्फ उसको पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, सबकॉन्शियस मेमोरी में अपने आप स्टोर हो रहा है। Recall करके अपना कॉन्फिडेंस मत गवाइए, Recall होने ही नहीं वाला है, ठीक है। आई, I hope आपको ये सारी चीजें समझ में आ रही होगी। एंड तीसरी चीज, अपना नया मटेरियल मत लीजिए, कोई भी नया टॉपिक भी मत लीजिए, कोई भी ऐसा नहीं कि यार मैंने इस सब्जेक्ट का सिर्फ 70% किया, आप 100% की तरफ में जा रहा हूँ, ऐसा भी मत कीजिए। ये मेरी हाथ जोड़ के आपसे विनती है। अगर ये बात आपने अभी समझ ली तो I am damn sure कि आप अपना ये अटेम्प्ट बचा लेंगे, और अगर आप ये बात नहीं समझते तो I am so sorry to say कि फिर आपको बहुत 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 ज़्यादा मुश्किल होगी आपके आई सी ए के मेन पेपर में। Uh, just as a big brother, just as a बड़ा भाई, मैं आपको ये सारी एडवाइसेस देना चाहूँगा। एंड बस एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि मैंने जो वीडियो की लिंक डाली है, जो मैंने एक साल पहले डाला था, उस वीडियो को भी जाके आप देखिए, आपको थोड़ा सा सुकून मिलेगा कि यार सिर्फ हम नहीं है ऐसे। उस वीडियो में मैंने मतलब I was just filled with emotions, I was overwhelmed, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें चल रही थी दिमाग में, कैसे होगा, क्या होगा, रैंक आएगी नहीं आएगी, कैसे आएगी, कुछ चल नहीं रहा, मैं कैसे अपने आप को मोटिवेट करूं, क्या कैसे अपने आप को पुश करूं, वो सारी चीज़ें, वो सारी चीज़ें मैंने जो मैं खुद को बोल रहा था वो मैंने रिकॉर्ड करके डाली है वहाँ पे, तो वो वीडियो भी देखिएगा। एंड यार कुछ भी नहीं है यार, सी है ना निकाल लेंगे, Audit है ना निकाल लेंगे। आप भरोसा रखिए, किसी और पे भरोसा मत रखिए, खुद पे भरोसा रखिए। आपकी प्रिपरेशन अच्छी है, आपने जो भी प्रिपरेशन की है वो अच्छी की है, अब उस पे कैपिटलाइज करने का टाइम है, उसको लेवरेज करने का टाइम है, नया उठाने का टाइम नहीं है। उसी को कैपिटलाइज करो, उसी को बार-बार पढ़ो, उसी में अपनी एक्यूरेसी बढ़ाओ, उसी को बहुत अच्छे से रिवाइज करो।
आप अपने आप पे भरोसा रखिए, सब कुछ सही होगा, कुछ गलत नहीं होगा, आपने जैसा सोचा है वैसा ही होगा। बस यही है कि यार एग्जाम के टाइम भी कभी अपना पेपर डिस्कस मत करना। ये सारी चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें भी किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे कि एग्जाम के टाइम आप क्या-क्या गलतियां करते हैं जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा मेंटल प्रेशर झेलना पड़ता है और बहुत ज़्यादा एंजाइटी होती है एग्जाम के टाइम भी। तो वो सारी चीज़ों का भी वीडियो एक अलग से मैं लेके आ जाऊंगा। लेकिन ये तीन बड़ी गलतियां जो मैंने इसमें बात करी है वो प्लीज़ तीनों बड़ी गलतियां करना आप बंद कर दीजिए। अगर आप ये बड़ी गलतियां करते थे तो नीचे लिख दीजिए कि I was doing this mistake and now I will stop doing this mistake. This should be your statement now. लिखना है लिखो, नहीं लिखना है मत लिखो, लेकिन अपने दिमाग में छाप लो कि अब से मैं ये गलती नहीं करूंगा। This is not I want. I hope मेरे आपको ये पूरी चीजें जो है वो क्लियर हो गई होंगी। I know ये वीडियो बहुत बड़ा बन गया है, but I wanted to touch on your that feeling. जैसा आप फील करते हैं ना वैसा मैं भी फील करता था। आप अकेले नहीं हैं यहाँ पे, आप समझिए बात। मैं भी ऐसा ही था, सेम ऐसा ही था, सेम जैसा मैंने अभी आपको शुरू के कुछ पार्ट में बताया, सेम मैं भी ऐसा ही था। तो आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, सब आपके साथ है, मैं भी आपके साथ हूँ। आपके जो दोस्त आपके आजू-बाजू हैं जो सिर्फ दिखा रहे हैं कि उनको सब कुछ पता है, वो भी आपके साथ ही है। सब एक साथ, सब एक ही लेवल पे है। बस किसी ने, किसी ने बहुत अच्छे से किसी एक पर्टिकुलर चीज़ को, एक, एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट को कर लिया है और किसी और ने किसी और पर्टिकुलर सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से कर लिया है। बाकी सब एक लेवल पे ही है। जो डिफरेंस आता है वो अब के बाद आता है एंड आपके एग्जाम डेज पे आता है। सो, उसके लिए भी मैं आपके लिए जल्दी से एक वीडियो ले आऊंगा। अगर आपको पसंद आई हो ये वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए जो भी इस कश्मकश से गुजर रहे हैं कि सर कुछ भी याद नहीं आ रहा, कैसे याद करें, हमने जो पढ़ा था वो Recall ही नहीं कर पा रहे। वो सारी चीज़ों का जो जड़ है वो यही है कि आपको Recall नहीं करना है। तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो चाहिए जो एग्जाम डेज पे आपके लिए क्या-क्या मिस्टेक्स जो हम बच्चे करते हैं वो वीडियो भी अगर आपको चाहिए तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा। अगर बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे होंगे तो डेफिनेटली मैं वो, वो वीडियो भी आपके लिए लेके आ जाऊंगा। सो, इस बार अपने मन में चिल्ला के, मतलब जो मन में होता है ना, ऐसे मन में चिल्ला के बोलिए कि इस बार Audit me Exemption paar हम सीए बनेंगे। चाहे तो आप नीचे कमेंट भी कर दीजिएगा ताकि जो भी ये वीडियो देखे उसको मोटिवेशन आ जाए कि वो भी सीए बनेगा। बस duwaaon me yaad rakhna. Thank you, bye bye.